दोस्तों, निफ्टी करीबन 11 पॉइंट बढ़ता है, ऑलमोस्ट फ्लैट बंद होता है। BankNifty पॉइंट फाइव परसेंट की बढ़ोतरी और 187 पॉइंट प्लस बंद होता है। नमस्कार, मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। डेली बाजार शॉर्ट्स हमारी डेली एनालिसिस सीरीज है, जहां पर हम कोशिश करते हैं बहुत शॉर्ट टाइम में, बहुत कम टाइम में आपके साथ डिस्कस कर दे कि शॉर्ट टर्म में बाजार कैसा बिहेव कर सकता है। Nifty, bank Nifty, crude oil, bitcoins और कुछ stocks जो अच्छे मोमेंटम गैदर कर रखे हैं वो आने वाले एक दो दिन में कैसे बिहेव कर सकते हैं और कैसे आगे चल सकते हैं। तो जल्दी से चलते हैं अपने चार्ट्स की तरफ। आज की तारीख है नाइन्थ ऑफ अगस्त 2021 और चल के देखते हैं Bazaar Shots. फ्रेंड्स, ये निफ्टी का डेली चार्ट आपके सामने है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ब्रेकआउट देने के बाद, जो 3 अगस्त को हमें जो ब्रेकआउट मिली थी, एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट था, उसके बाद निफ्टी जो है साइडवेज जोन में कंसोलिडेट कर रहा है। उसके ये गैप अप होता है फॉलोइंग डे और उसके बाद यहाँ पर साइड साइडवेज पूरा कंसोलिडेट कर रहा है और अभी वैसे कहीं बेरिशनेस नहीं दिखाई दे रहा है, वैसे कहीं एग्जॉशन नहीं दिखाई दे रहा है। तो जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया था, 16,000, 15,900 के लेवल्स पे अगर निफ्टी अपने आप को टिका के रखती है, वहाँ पर आकर सोलह हज़ार सोलह हज़ार पे या 15,900 पे अगर निफ्टी आकर कुछ बुलिश सिग्नल देती है, तब तक इसमें कोई दिक्कत नहीं नज़र आती है निफ्टी में। हाँ, लेकिन अगर 15,900 को अगर तोड़ दे तब वहाँ पर थोड़ी बहुत दिक्कत निफ्टी के लिए शुरू हो जाएगी। RSI देखिए बहुत अच्छी तरह से कंफर्टेबली प्लेस्ड है और आज अगर आप देखोगे तो मोरलेस अपने हाफ रेंज के थोड़ा सा ऊपर ही बंद हुआ निफ्टी। लास्ट कुछ घंटों में, लास्ट दो घंटे में अच्छा पुल बैक मिला, अच्छा डिमांड हमें निफ्टी में देखने को मिला। तो लॉन्ग एंड शॉर्ट निफ्टी अभी स्टेबल लग रहा है डेली चार्ट में। आर्ली चार्ट में अगर आप देखोगे तो जब शुरुआत हुई थी तो ऑलमोस्ट हम नीचे की तरफ गए थे और जैसे मैंने आपको कहा कि लास्ट दो घंटे में अच्छी पिकअप मिली। मैं ये पैटर्न को देख रहा था जो एक हेड एंड शोल्डर जैसा पैटर्न आपको दिखाई देगा। देखिए एक head and shoulder type of pattern बन रहा है और यहाँ पर इसने मॉर्निंग में खुल के नीचे की तरफ ब्रेकआउट ब्रेकडाउन भी दिया अच्छी वॉल्यूम्स में। ना यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कंफर्मेशन जो होता है वो प्ले करता है। ये लोस के नीचे ट्रेड करना बहुत जरूरी था और कंफर्म होना बहुत जरूरी था। मल्टीपल सपोर्ट लेवल्स थे यहाँ पर, देखिए गैप भी था, तो मोस्ट प्रोबेबली हमारी आशा यही थी कि यहाँ पर सपोर्ट लेके वापस ऊपर की तरफ जाए और उसी तरह से मार्केट ने बिहेव किया, एक्नॉलेज किया। ऊपर की तरफ जो एडवांस आई है वो अच्छी वॉल्यूम्स पे दिखाई दे रही है, राइजिंग वॉल्यूम्स पे दिखाई दे रही है और ऑलमोस्ट ये जो सेलिंग था एक बड़े कैंडल पे हुआ जो हो सकता है इंडिकेट कर रहा है कि एक एग्जॉशन मूव या कुछ ट्रैप टाइप ऑफ मूवमेंट। तो किन लेवल्स पे हम सेफ समझ सकते हैं और किन लेवल्स पे हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें निफ्टी में अगर 16,000 को टेस्ट नहीं करता है, 15,900 को टेस्ट नहीं करता, तो किन लेवल्स के ऊपर वापस निफ्टी स्ट्रेंथ गैदर कर सकता है, वो है ये राइट शोल्डर के ऊपर। अगर यहाँ पर ये राइट शोल्डर के ऊपर मूवमेंट करके अगर इसके ऊपर अच्छी तरह से अपने आप को मेंटेन कर लेता है, 16,325 का लेवल्स हैं, तो 16,325, 16,330 इसके ऊपर अगर अपने आप को सस्टेन करता है, यहाँ पर अच्छी तरह से मूव करता है, तो वापस ऊपर की तरफ हम एक अच्छी मूव जो है निफ्टी में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक और चीज मुझे आपको दिखानी है, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये चीज देखिए, यहाँ पर 50 पे सपोर्ट लिया था निफ्टी ने और अच्छा मूव मिला था, और अभी वापस यहीं पर 50 के जोन पे RSI पे निफ्टी ने सपोर्ट लिया है। तो एक्सपेक्टेशन यही है कि अगर इन इस जोन को तोड़ देती है तो एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ हमें निफ्टी में मिल सकता है और हम ध्यान रखेंगे और हमें नोटि इस, इस लेवल्स को अलर्ट पे रख लीजिए कि अगर इसके ऊपर निफ्टी जाएगा तो अच्छा मूव मिलेगा। अगर नहीं जाता है और फाइनली अगर इस गैप को तोड़ देता है तो 16,000 हमारा टारगेट है और उसके नीचे 16,000 15,900 is good support और उसके नीचे जाता है तो आप वापस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये रेंज में आ जाएगा या नीचे के रेंज में जाएगा। तो खैर अभी बहुत दूर की बात है वो। तो निफ्टी अभी लुक्स गुड, कंसोलिडेट कर रहा है और अगर इस लेवल के ऊपर जाएगा तो अच्छी मूवमेंट हमें निफ्टी में मिल सकती है। अब आते हैं BankNifty पे एक बार। BankNifty में देखिए वही चीज, आज थोड़ा सा अच्छा वाइड रेंज मूवमेंट मिला, अच्छे वॉल्यूम्स के साथ मिला है। देखिए तो लग रहा है कि बैंक्स में थोड़ी बहुत फुर्ती आई है, बैंक में थोड़ी बहुत एनर्जी आई है। RSI बहुत अच्छी तरह से वेल प्लेस्ड है और मूवमेंट यहाँ से लग रहा है कि अच्छा BankNifty में मिलना चाहिए। Thirty, thirty six thousand one hundred का लेवल्स कल हम लोगों ने आपके साथ डिस्कस किया था और कहा था कि ये लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत जरूरी है यहाँ पर सस्टेन करना, तो वही हम देख रहे हैं, सस्टेनेंस मिल रही है वहां पर और BankNifty को बार बार thirty one, thirty six thousand के आसपास सपोर्ट मिल रहा है। एक अच्छा साइन है, ये बता रहा है कि BankNifty में अच्छी मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकती है। ट्रायंगल टाइप ऑफ पैटर्न है, फ्लैग टाइप ऑफ पैटर्न है, यहाँ से ब्रेकआउट मिलेगा तो अच्छी मूव ऊपर की तरफ हमें BankNifty में मिलेगी। अर्ली चार्ट्स पे चलेंगे तो अर्ली चार्ट्स पे देखिए यहाँ पर एक ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है हमें। तो चलिए एक कंसेप्ट मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। ट्रायंगल जो हम जब काउंट करते हैं तो जनरली आप देखेंगे कि लोग यहाँ से ए इस पोर्शन से काउंट करेंगे, A B C D E F और वगैरह वगैरह जैसे भी काउंट करते हैं। फ्रेंड्स देखिए बहुत मिसकंसेप्चुअल चीज है और बहुत गलत लोग काउंट करते हैं। ए ये वाला जो वेव होता है या ये वाला जो लेग होता है, ये वाला जो स्विंग होता है, उसे हम ए नहीं काउंट कर सकते पहला स्विंग, क्योंकि ये प्रीवियस स्विंग का, प्रीवियस मूव का पार्ट है। ट्रायंगल एक्चुअली यहां से काउंट होगा। तो अगर हमें ट्रायंगल को काउंट करना है तो हमारे लिए जो ए बनेगा वो ये लेवल बनेगा, ये ए का लेवल होगा, ये बी का लेवल होगा, ये सी का लेवल होगा, ये डी का लेवल होगा और फाइनली यहाँ पर नीचे हमें ई मिला है और अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होगा तो अच्छी मूवमेंट हमें ऊपर की तरफ मिल सकती है। तो ये ट्रायंगल यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये ट्रायंगल फेल कहाँ होगा? जनरली सी के नीचे हम बोलते हैं, ई के नीचे ट्रायंगल बोलते हैं फेल हो जाना, लेकिन अगर ये ट्रायंगल ई के नीचे नहीं जाता है क्योंकि सी जो नीचे है उसके नीचे ट्रायंगल फेल हो जाएगा। यहाँ पर सक्सेसफुल होगा इन लेवल्स के ऊपर, स्विंग लेवल्स के ऊपर। Thirty six thousand one hundred, thirty six thousand one hundred के ऊपर थर्टी सिक्स थाउजेंड के लेवल्स को सस्टेन कर रहा है। इसका मतलब अच्छी स्ट्रेंथ है BankNifty में, अच्छा मूव है। लास्ट एक घंटे में जो मूवमेंट मिली अच्छी वॉल्यूम्स के साथ मिली, देखिए अच्छा पिकअप मिला है। तो मोस्ट प्रोबेबली BankNifty में हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं स्ट्रेंथ बनी रहे। लेवल्स आपके साथ हम लोगों ने डिस्कस कर दिया सपोर्ट और रेजिस्टेंस का। देखिए फ्रेंड्स, ओवरऑल मार्केट अगर आप ब्रॉडर मार्केट देखोगे, ब्रॉडर मार्केट में कमजोरी है, आपके साथ डिस्कस किया। और एडवांस डिक्लाइन रेशियो जो लगातार गिरते जा रहा है, एडवांस डिक्लाइन इतना हेल्दी नहीं है, तो हमें कॉशियस रह के ट्रेड करना है। कुछ खास stocks मुझे नहीं मिले जिनमें अच्छी मोमेंटम है, एक दो चार stocks मिले हैं जिनको हम आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। पहला देखिए, एक stock है पीवीआर। अगर आप पीवीआर को देखोगे तो पीवीआर में आज एक अच्छी मूवमेंट मिली और एक अच्छा वाइड रेंज कैंडल और बहुत अच्छी वॉल्यूम्स के साथ मूव। उसके पहले भी देखिए वॉल्यूम्स की कई हलचल यहाँ पर कुछ हो चुकी है, तो हमें बताती है कि पीवीआर जो है एक अच्छा मूव यहाँ से पोस्ट कर सकता है। एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर करने की कोशिश किया था, फेल हुआ या ट्रैप हुआ जो भी बोलिए। उसके बाद यहाँ पर एक वापस ब्रेकआउट करके इस बार अपने हाइस के पास क्लोज होता है और इस फॉलिंग ट्रेंड लाइन को भी तोड़ देता है। तो बस ये रेंज अभी अपने को ध्यान में रखनी है, यहाँ से मूव ऊपर की तरफ मिलती है तो पीवीआर अच्छा से ऊपर की तरफ जा सकता है। वीकली चार्ट पे देखेंगे तो एक अच्छा rounding formation with cup handle दिखाई दे रहा है आपको, तो इसे cup and handle type of formation भी बोल सकते हैं। लेकिन ये इतना बड़ा, इतनी बड़ी गिरावट के बाद अगर कप एंड हैंडल इन लेवल्स पे बनता है तो थोड़ा सा डाइसी होता है। अगर थोड़ा ऊपर लेवल्स पे बनता तो वो ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड होता। तो कप एंड हैंडल बोल सकते हैं, अच्छा rounding bottom type of formation with handle. तो अब यहाँ से ब्रेकआउट अगर हमें मिलता है तो एक बहुत अच्छा मूवमेंट पीवीआर में हमें मिल सकता है। लेवल्स जो है फ्रेंड, स्पेसिफिक लेवल्स जो है मैं TELEGRAM GROUP में दे दूंगा, एंट्री लेवल्स, एग्जिट लेवल्स और टारगेट्स के लेवल। तो हमारा TELEGRAM GROUP है, उसका जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। तो वहाँ पर ये जो भी चार्ट्स मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ उन सबके लेवल्स आपको दे दूंगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आने पर लाइक कर लीजिए, अपने कमेंट, अपने सुझाव, अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। दूसरा stock जो हम देख रहे हैं वो है टाटा केमिकल। देखिए टाटा केमिकल्स के नंबर्स आए थे पाँच तारीख को, काफ़ी अच्छे नंबर्स थे, काफ़ी सरप्राइजिंग नंबर थे, स्ट्रीट्स के एक्सपेक्टेशंस के ऊपर थे। उसके बाद यहाँ से गैप अप होता है, अच्छा मूवमेंट हमें दिखाई दे रहा है टाटा केमिकल्स में और ये एक्सपेक्टेशन यही है कि यहाँ से इस कंसोलिडेशन से अच्छा मूवमेंट ऊपर की तरफ देगा। देखिए अभी ऑलमोस्ट अपने प्रीवियस हाइस के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से अगर थोड़ा सा कंसोलिडेशन होता है, थोड़ा सा करेक्शन मिलता है और अपने ब्रेकआउट लेवल को अगर होल्ड करता है तो यहाँ से अच्छा मूवमेंट टाटा केमिकल में मिल सकता है। लेवल सारे डिटेल में मैं आपको ग्रुप में दे दूंगा।
आप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए इपका। इपका लैब में भी अच्छी मूवमेंट है। देखिए एक बहुत अच्छा कंसोलिडेशन पैटर्न के बाद आज बहुत अच्छा मूवमेंट मिला। और यहाँ पर देखिए लास्ट दो तीन दिन में अगर आप देखोगे ये वॉल्यूम्स भी कुछ ज़्यादा ही मूवमेंट में दिखाई दे रही है। RSI भी बहुत अच्छी तरह से प्लेस्ड हो रहा है। तो यहाँ पर इपका में भी अच्छी मूवमेंट है। आप देखिए ये एक अच्छा rounding formation, cup and handle type of formation बन रहा है। तो यहाँ से अगर ब्रेकआउट मिलता है तो एक अच्छी मूव ऊपर की तरफ हमें मिल सकती है। करेक्शंस का कहाँ तक हम इस्तेमाल कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं वो लेवल्स को आया तो आप यहाँ पर देखिए इन, इन लेवल्स को रीड करिए two two four zero, two two five zero के पास, और नहीं तो पिन पॉइंटेड लेवल जो एग्जैक्ट लेवल्स है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। यहाँ ऊपर जब ब्रेकआउट होगा तो पहला target of course two four five zero का, टू फोर सिक्स जीरो का है, उसके ऊपर और अच्छा मूवमेंट इसमें दिखा सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लॉरस लैब्स की। लॉरस लैब्स ने भी आज बहुत अच्छा मूवमेंट दिखाया है। देखिए एक यहाँ पर फॉल जो हो रही थी, आप देखोगे कि बिलो एवरेज वॉल्यूम्स में थी, कोई मतलब नहीं बन रहा था इस फॉल का, एक तरह से ट्रैप था। और अभी यहाँ पर अच्छा ब्रेकआउट मिला है ऊपर की तरफ और यहाँ से ऊपर मूवमेंट अच्छी हमें मिल सकती है। अच्छा कैंडल है, लास्ट तीन बार्स बुलिश है विद अबव एवरेज वॉल्यूम्स है, मोमेंटम भी पिकअप करता हुआ दिखाई दे रहा है। ऑलमोस्ट एक अच्छा सेटअप हमें लॉरस लैब में मिल सकता है। कहीं पर भी डिप्स की यूटिलाइजेशन हम कर सकते हैं लॉन्ग जाने के लिए और बहुत सही फॉर्मेशन अभी दिखाई दे रहा है लॉरस लैब में। तो ये अभी बिटकॉइन को एक बार देखते हैं फ्रेंड्स। बिटकॉइन में ज़बरदस्त स्ट्रेंथ और ये एक नया ट्रेंड जो है ऊपर की तरफ इसने शुरू कर दिया है। ये स्टेज थ्री, स्टेज टू के मूवमेंट में है वापस। तो मार्केट स्ट्रक्चर के बारे में अगर आप जानते हैं तो आप मार्केट स्टेजेस के बारे में जानते होंगे और हम जो है बहुत इन डेप्थ में मार्केट स्टेजेस के बारे में डिस्कस करते हैं और मार्केट स्टेजेस को हम रीड करते हैं, मार्केट स्टेजेस में कैसे ट्रेड करने चाहिए वो भी हम बात करते हैं। तो ये देखिए अच्छे स्टेज में दिखाई दे रहा है। अभी यहाँ से ऊपर की तरफ मूवमेंट है और आ, हमने आप डिस्कस किया था, बड़े चार्ट्स पे भी डिस्कस किया था कि ऑलमोस्ट लग रहा है कि यहाँ से आ, एक नया हाइज बना सकता है बिटकॉइन। तो अच्छा मूवमेंट यहाँ से दिखाई दे रहा है और एक्सपेक्टेशन यह है कि बिटकॉइंस में तेजी बरकरार रहे। कोई भी डिप अगर आता है और अपने इस ब्रेकआउट लेवल तक अगर होल्ड करता है तो ये आप बिटकॉइंस में आप अपनी एंट्री ले सकते हो, लॉन्ग जा सकते हो। यूएस मार्केट्स अभी फ़िलहाल देखिए अपने लोस से को टच करके ऊपर की तरफ आ गया है। अब मार्केट जब खुली थी तो थोड़ी सी कमज़ोर खुली थी, लेकिन अभी वापस थोड़ा सा स्ट्रेंथ दिखाई दे रहा है। ऑलमोस्ट अभी जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है करीबन नौ नौ बीस, नौ पच्चीस हुए हैं इंडिया में, तो यूएस 500 ऑलमोस्ट फ्लैट है और यूएस 30 थोड़ा सा मार्जिनली डाउन है, आ, लेकिन लग रहा है कि ये कैचअप कर जाएगा आ, क्योंकि कहीं पर न, वैसे कोई कमजोरी नज़र नहीं आ रही है, खासकर यूएस 500 में तो कमजोरी नज़र नहीं आ रही है, लेकिन यहाँ से मोमेंटम पकड़ के ये ऊपर की तरफ अगर मूवमेंट करता है तो यूएस मार्केट में भी हमें अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। फ्रेंड्स, एक बहुत इंटरेस्टिंग रिलेशनशिप आपको दिखानी है बिटकॉइंस और गोल्ड के बीच में। तो देखिए, इन्वर्स रिलेशनशिप हमेशा रहा है बिटकॉइंस और गोल्ड का। तो गोल्ड की प्राइसेस जब अप थी तो उस समय बिटकॉइंस जो था ऑलमोस्ट नीचे की तरफ था। यहाँ पर भी देखिए बिटकॉइन जब नया हाइज बना रहा था, गोल्ड ऑलमोस्ट बॉटम में था। अभी वहां पर देखिए ये वापस एक क्रॉसओवर हमें मिला है जहां पर बिटकॉइंस तो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट कर रहा है और गोल्ड जो है नीचे की तरफ का जो रास्ता है वो पकड़ रहा है एग्रेसिवली। तो बिटकॉइंस में अगर तेजी आती है, बिटकॉइंस में अगर स्पीड आता है, मोमेंटम आता है, तो गोल्ड यहाँ से और भी करेक्ट होने के आसार है। तो वन सिक्स, अगर अभी आप इमीडिएट कोई सपोर्ट की बात करोगे तो 1680 के आसपास एक छोटा सपोर्ट दिख रहा है गोल्ड का। छोटा नहीं, काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। और यहाँ पर आके गोल्ड कैसा बिहेव करेगा वो देखना है। लेकिन यहाँ से जो फॉल आई है फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी फॉल है और अच्छे बड़ा फॉल है। तो देखते हैं क्या होता है। अभी ये सोचने की ज़रूरत है और हमें क्या, हम बिटकॉइंस किस तरफ जा रहा है, क्या इंपैक्ट करेगा वर्ल्ड वाइड, क्या bitcoin is the new gold, इस बात पे जरा सोचिएगा, इस बात पे जरा ध्यान दीजिएगा कि इस bitcoin going to be the new gold. क्या बिटकॉइन जो आ, जिसे हम बोलते हैं कि एक बहुत सॉलिड एसेट बन सकता है आने वाले फ्यूचर में, क्या आने वाले फ्यूचर्स की करेंसी है बिटकॉइंस या crypto? बेसिकली हम, मैं जब बिटकॉइंस की बात कर रहा हूं तो मैं सब क्रिप्टोज की बात कर रहा हूं। एक सेशंस, एक सेशन में जरूर यूट्यूब पे आपके साथ डिस्कस करूंगा जहां पर आ, ये लग रहा है, ये आसार लग रहे हैं कि जहां पर बिटकॉइन एक बहुत बड़ा प्लेयर बन के आ सकता है फ्यूचर में। और फ्यूचर में अगर हम कोई भी करेंसी की बात करेंगे तो वो डिजिटल करेंसी ही होगी और बिटकॉइन ही होगा। कब होगा अब हमें पता नहीं है, आने वाले पाँच साल में, दस साल में, जिस हिसाब से टेक्नोलॉजी टेक ओवर कर रही है, कोई बड़ी बात नहीं है कि आने वाले पाँच साल में हम इतना बड़ा ट्रांजिशन देखना, ये हम देख लें। सो, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे डिटेल में, मैं वीडियो बनाऊंगा आपके लिए बिटकॉइंस को लेके, क्रिप्टोस को लेके खासकर, और हम उस पर अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे इस चीज़ को लेकर। तो फ्रेंड्स आज के लिए अपडेट इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। तब तक के लिए keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय Bharat। Stay safe, stay healthy.